गाइस, आपने कन्वेंशनल बी फार्मेसी कोर्स के बारे में तो सुना ही होगा, इस बात की काफ़ी कम प्रोबेबिलिटी है, लेकिन स्टिल अगर नहीं जानते हैं तो चैनल पर ऑलरेडी वीडियोस हैं, आप जाकर के चेक कर सकते हैं। लेकिन इस बात की काफ़ी ज़्यादा प्रोबेबिलिटी है कि आपने B pharmacy in Ayurveda course के बारे में शायद नहीं सुना होगा। सो, इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे B pharmacy in Ayurveda course के वो सारे एंगल्स, जैसे कि क्या ज़रूरी है, क्यों करना चाहिए, क्या कंपैरिजन है बिटवीन द टू, कहाँ से करना चाहिए, मोस्ट इंपॉर्टेंटली ये सारी चीज़ें हम कवर करेंगे, including the pros and cons जो कि वीडियो के एंड में है। आगे बढ़ने से पहले छोटा सा निवेदन कि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिएगा along with pressing the bell icon. Let's begin. So course highlights पर आने से पहले सबसे पहले दो इंपॉर्टेंट सवालों के जवाब फटाफट। सबसे पहला कि बी फार्मेसी इन Ayurveda क्यों है, मींस uh, क्यों सर्व किया जा रहा है, क्यों रनिंग है, जबकि बी ए एम एस जैसे exclusively dedicated and conventional course available है। आंसर बड़ा ही सिंपल है। देखिए, जैसे कि एलोपैथिक की दुनिया में एम बी बी एस के सिलेबस में डायग्नोसिस एंड ट्रीटमेंट के ऊपर फोकस होता है, ना ही दवाओं के निर्माण यानी production, formulation of dosage form के ऊपर होता है। वो चीज़ पढ़ाई जाती है बी फार्मेसी के कन्वेंशनल कोर्स में, means how to prepare, dispense and manufacture the medicines. ठीक इसी तरह से आयुर्वेदा की दुनिया में बी एम एस के सिलेबस में डायग्नोसिस ट्रीटमेंट के ऊपर फोकस्ड होता है, ना कि आयुर्वेदिक फॉर्मुलेशंस यानी कि डोजेज फॉर्म को बनाने के लिए। अब इन प्रिपरेशंस को करने के लिए जिस तरह से एलोपैथिक मेडिसिन की अपनी बहुत बड़ा सेक्टर होता है फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्रीज का, इसी तरह से आयुर्वेदा इंडस्ट्री का भी अपना बहुत बड़ा सेक्टर होता है, जिसमें रिसर्च एंड डेवलपमेंट से लेकर के प्रोडक्शन, क्यू ए, क्यू सी सब कुछ होता है। अब इनमें अगर अपना कैरियर एक्सप्लोर करना है तो कैरियर एक्सप्लोर करने के लिए एक अलग से एक्सक्लूसिव कोर्स अवेलेबल होना बेहद ज़रूरी है और इसी के लिए B pharmacy in Ayurveda course available है। नंबर टू, अगेन फिर से कि जब बी फार्मेसी जैसा एलोपैथिक मेडिसिन का सेक्टर इतना बड़ा अवेलेबल है तो B, B pharmacy in Ayurveda कोई क्यों करना चाहेगा? इसका आंसर भी देखिए बड़ा सिंपल सा है कि आयुर्वेदा जो है हमारी सांस्कृतिक धरोहर है, जिसमें कि कैरियर को एक्सप्लोर करना, कैरियर बनाना का इंटरेस्ट होना लाजमी है। तो इसी के लिए जैसा कि मैंने अभी पॉइंट क्वेश्चन नंबर वन के आंसर में बताया कि आयुर्वेदा की अपनी हर्बल इंडस्ट्रीज का बहुत बड़ा सेक्टर होता है, आर एन डी, प्रोडक्शन, सब चीज़ें, तो वहाँ पर उसके प्रॉपरली अपने कैरियर को बनाने के लिए उस कोर्स की पढ़ाई करना बेहद ज़रूरी है और साथ ही साथ एलोपैथी नहीं बल्कि आयुर्वेदिक के बारे में भी ज्ञान होना ज़रूरी है और इसीलिए एक्सक्लूसिवली एक कोर्स को बी फार्मेसी इन आयुर्वेदा को डिज़ाइन किया गया है और इसलिए ये कोर्स है in contrast to B pharmacy conventional course. Now coming to the course highlights, B pharmacy in Ayurveda भी बी फार्मेसी की तरह ही चार वर्षीय अंडर ग्रेजुएट डिग्री प्रोग्राम है जो कि छः छः महीने के सेमेस्टर पैटर्न में बटा होता है। इसका कोर्स क्यूरिकुलम इस तरीके से डिजाइन किया गया है कि कैंडिडेट्स इसको पास करने के बाद Ayurvedic formulations, I repeat formulations को प्रिपेयर करना, प्रोड्यूस करना, मैन्युफैक्चर करना, डिस्पेंस करना अच्छी तरह से सीख सकें।
Number two is syllabus. देखिए, बी फार्मेसी जो कन्वेंशनल कोर्स है और बी फार्मेसी इन Ayurveda के syllabus में बहुत मेजर डिफरेंस नहीं है। The reason is that again formulation. Formulation यानी कि डोजेज फॉर्म। डोजेज फॉर्म का मतलब उत्पाद, जैसे टैबलेट, कैप्सूल, सिरप, सस्पेंशन, जो हम मेडिसिन की दुकान में देखते हैं। तो फार्मेसी की दुनिया में डोजेज फॉर्म ही सब कुछ मायने रखते हैं, जिसके दो पार्ट्स होते हैं। पहला होता है ड्रग, जिसे एपीआई बोलते हैं, एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट, और दूसरा होता है एक्सिपिएंट। ड्रग को डायरेक्टली ग्रहण नहीं किया जा सकता, उसे खाने योग्य बनाना पड़ता है, इसलिए एक्सिपिएंट के साथ मिक्स करके वो डोजेज फॉर्म का रूप लेती है जिसे पेशेंट ग्रहण कर सकते हैं। तो बी फार्मेसी के कन्वेंशनल कोर्स में जो एपीआई है होता है वो केमिकली सिंथेसाइज्ड ड्रग्स होती हैं, जैसे paracetamol, aspirin, ibuprofen etcetera. Excipient के साथ मिक्स करके उन्हें डोजेज फॉर्म बना दिया जाता है। ठीक इसी तरह से बी फार्मेसी के या फिर आयुर्वेदिक प्रिपरेशन जो होती है, आयुर्वेदिक मेडिसिन होती हैं, उसमें भी एपीआई जो होता है वो केमिकली सिंथेसाइज्ड ड्रग ना होकर के नेचुरल होता है, प्राकृतिक, जिसे औषधि बोलते हैं, जैसे अश्वगंधा, शतावरी इत्यादि। तो इनको एक्सिपिएंट के साथ मिक्स करके डोजेज फॉर्म बना दिया जाता है। जो मैं कह रहा हूँ उसको थोड़ा सा क्लियर करने के लिए एक एग्जांपल देता हूँ। हिमालय कंपनी के बारे में आप सभी ने सुना होगा, बहुत पॉपुलर कंपनी है। उसके प्रोडक्ट्स आप देखेंगे तो सारे प्रोडक्ट्स हैं, टैबलेट, कैप्सूल, सिरप वगैरह। तो these are all actually the dosage form. तो बी फार्मेसी Ayurveda के syllabus में बी फार्मेसी की तरह ही डोजेज फॉर्म को बनाने वाले जितने सब्जेक्ट्स हैं, जैसे कि इंडस्ट्रियल फार्मेसी, फार्मास्यूटिक्स इत्यादि, ये सब वैसे ही रहते हैं। बस जो एलोपैथिक पार्ट है उसको हटा करके आयुर्वेदिक पार्ट को इनकॉर्पोरेट कर दिया जाता है, जिसके लिए आपको ऐसे विषय पढ़ने पड़ते हैं जिसमें कि आप औषधियों के बारे में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। जैसे कुछ प्रमुख के अगर मैं नाम लूं तो द्रव्य, द्रव्य गुण विजनम, शरीर क्रिया विजनम, रसशास्त्र, संस्कृत, भैषज्य कल्पना इत्यादि ये सब्जेक्ट्स आप पढ़ते हैं, जिससे कि ना आपको औषधियों का पूरी, अ, एक प्रॉपर ज्ञान हो जाता है, एक नॉलेज हो जाता है। एंड बी फार्मेसी के उस manufacturing of the dosage form वाले syllabus को ब्लेंड करके आप एक प्रो लेवल का हर्बल इंडस्ट्रीज के लिए अपने आप को तैयार करते हैं। इसके बाद next is the eligibility, which is very simple, that is 10+2 from the science background. Fees varies from 80,000 to 1.5 lakh per annum. Now coming to the institute part, which is very important. Institute definitely शिक्षण संस्थान बहुत मायने रखते हैं इनके, specially in case of technical courses. B pharmacy in Ayurveda एक प्रैक्टिकली ओरिएंटेड कोर्स है, जिसमें कि थ्योरी के जितना मायने रखती है उससे ज़्यादा कहीं मायने रखते हैं प्रैक्टिकल्स, और प्रैक्टिकल्स तभी अच्छे होंगे जब लेबॉरेटरीज अच्छी होंगी, फैसिलिटीज़ अच्छी होंगी। तो भारत में बी फार्मेसी इन Ayurveda बहुत कम इंस्टीट्यूट सर्व करते हैं, लेकिन सिंस मैं सभी के बोलता, लेकिन आपकी हमेशा क्वेरीज होती है कि सर आप सजेस्ट करें कि कौन सा अच्छा है, कहाँ से करना चाहिए। तो यहाँ पर मैं आपको रिकमेंड करना चाहूँगा फगवारा जलंधर पंजाब में स्थित लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी के बारे में, जिसके डिपार्टमेंट ऑफ हेल्थ साइंसेज में सर्व किया जाता है ये कोर्स जिसके हम बात कर रहे हैं इस वीडियो में, that is B pharmacy in Ayurveda. हाँ, अगेन अ सिंपल क्वेश्चन कि why Lovely Professional Universities? Because of these reasons. Number one, potential laboratories, laboratories with sophisticated instrument, loaded with sophisticated instrument, ready for top-notch level of research.
Then experienced and qualified faculties. Number 3 is education loan facility, scholarship facility. इसके बाद the most important and a very big feather on the cap, that is the tremendous placement facilities. Since university has tie up with more than 20 potential pharmaceutical organizations, which is evidenced by the fact that a record placement of the candidates every year and the package goes up to 7 lakh per annum. इसके बाद a very affordable fee structure. Then the next part comes is about the admission, which is via both the modes. The first one and the best one is via the LPU Nest. ये यूनिवर्सिटी का अपना सेल्फ entrance एग्जामिनेशन है जिसका नाम है LPU nest. अगर आप इसे अच्छे मार्क्स के साथ क्रैक कर सकते हैं तो आप you can avail 50% of the scholarship provided by the university. And the next one is the via the direct counselling. इसके बाद एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट आता है which is called, जिसे हम कहते हैं एफिलिएशंस, मान्यताएं वगैरह। इसको मैं एक दूसरे एंगल से आपको बताना चाहूँगा। Means university has acquired some of the biggest milestones in the history of, uh, Indian academics, which makes really LPU a very special one. Like for example, this university has achieved second rank in WURI, that is World University with Real Impact 2021. इसके बाद third rank in Atal Ranking of Institutions on Innovation Achievements, eighth rank in World University Ranking, 23rd rank amongst top universities in India as per Times Higher Education World University, and most significantly 19th rank in NIRF, that is National Institution Ranking Framework India. This is really a big one. तो गाइस, अगर किसी यूनिवर्सिटी के क्वेवर में इतने बड़े माइलस्टोन्स होंगे तो डेफिनेटली उसके पास ऑब्वियसली सारे एफिलिएशंस, अप्रूवल्स तो होंगे ही, and this makes LPU really a wise and first choice for the aspiring candidates. Now again, let's have a brief glance on the question why LPU? LPU serves post-graduation, that is M Pharma, in more than 5 branches along with M Pharma in Ayurveda. Along with this, LPU serves PhD, that is doctoral degree program in 11 streams, including the Ayurveda. तो कहने का मतलब यह है कि अगर आपको अपना कैरियर और भी हायर स्टडीज के साथ आगे कंप्लीट करना है तो no need to hassle anywhere because LPU is there. तो गाइस, अधिक जानकारी के लिए जो डिटेल्स हैं अलॉन्ग विथ LPU NEST की जो, अ, एप्लीकेशन फॉर्म की डेट्स हैं वो नज़दीक आ रही हैं। इन सारी चीज़ों को LPU को चेक करने के लिए उसकी ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, आप चाहें तो जाकर के चेक कर सकते हैं। Now coming to the career highlights, B pharmacy in Ayurveda course को परसू करने के बाद आप इन सेक्टर्स में अपने कैरियर को एक्सप्लोर कर सकते हैं। First, as a production officer in Ayurvedic herbal industries like Himalaya, Dabur, Baidyanath इत्यादि।
As a QC officer in these industries. इसके बाद as a research scientist, research associate in various Ayurveda national laboratories like Central Ayurvedic Research Institute situated in Bhubaneswar, Kolkata, New Delhi, Patiala etcetera. हर आयुर्वेदा कंपनी की अपनी आर एन डी होती है, वहाँ पे भी आप as a research scientist work कर सकते हैं। इसके बाद you can work as a pharmacist. जैसा कि मैंने स्टार्टिंग में बताया कि आयुर्वेदिक फार्मासिस्ट की अलग से वैकेंसी आती है। इसके बाद you can also work as a faculty in the institution अगर आप पीजी एंड पीएचडी कर लेते हैं। Now coming to the last segment, that is the pros and cons. देखिए प्रॉस वो सारे हैं जो मैंने अभी कैरियर हाईलाइट्स में बताए। कॉन्स कुछ ऐसा विशेष नहीं है, बस एक शायद वो मिथ के चलते हैं जो मैं क्लैरिफाई करना चाहूँगा कि बहुत सारे लोगों को लगता है कि बी फार्मेसी इन आयुर्वेदा के बाद हम क्या क्लिनिक ओपन कर सकते हैं, प्रैक्टिस कर सकते हैं बी एम एस की तरह, तो गाइज ऐसा नहीं कर सकते हैं। इतना ही, इसके अलावा not in a detail. So guys ये था बी फार्मेसी इन आयुर्वेदा के ऊपर एक एक्सक्लूसिव वीडियो। आशा करता हूँ कि वीडियो को अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक शेयर कीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा। और आपके कोई भी क्वेरी क्वेश्चन हो इस कोर्स से रेलेवेंट, आपके कोई सुझाव हो तो प्लीज़ कमेंट करिएगा। इंस्टाग्राम पे फॉलो करना नहीं भूलिएगा। And one second I would like to repeat that is if you want you can check it out for this course at the जो मैंने बताया फगवाड़ा जालंधर पंजाब में सिचुएटेड लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। So see you in the next video. Till then stay motivated, work smarter and good luck.